मनोच जी एक चीज समझना चाहेंगे आप से कि उस दिन की मैं रिपोर्टिंग देख रहा था क्योंकि हम लोगों को भी खबर छाप नहीं थी हमेरे एडिटर से बात हो रही थी तो मैंने देखा कि कुछ एक जो चैनल घोसत तोर पर सामप्रताइक हैं उन्होंने ले जाकर जाती बताई लड़के की उससे पहले जो सेकुलेट आई पत्रकारिता है उसने लड़के की जाती नहीं बताई थी सिर्फ मारने वाले की जाती लिखी थी या कई जगा मरने वाले की जाती लिगी थी मारने वाले की नहीं लिगी तो यह जो पत्रकारिता हुआ होगा पांचे दिनों में 21 तारी से लेके और और आज देई से चार दिनों में इन दिनों की जो जनरलिजम है और इससे कोई माहौल वहां का बदला है या अभी भी सब कु तो मैंने इसमें कुछ जरूरी जो तत्थ हैं उनकी तरफ देखने की कोशिस की तो उस पर एक मिनट जरू मैं बताना चाहूंगा कि जिस युग की हत्या हुई है दिलसाद हुसैन की उनकी जमानत जो है हाई कोड से हुई ती इस केस में दोजार बीश सितंबर में और ये अख दूसरा ये था कि ये रेपिस्ट है और इसलिए इसको मारना जायज था और इस पर सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने खुशी मताई जबकि हाई कोड ने जब जो बेल आडर दिया है उसमें इस बात को पोड़ पिया गया है कि यह 11 फरौरी को यह लोग दोनों लोग दिल से इनको पगड़ के लाई और यह फिर जेल गया है और कुछी समय पहले चूट कर आए थे और 21 को दो पार यह जब अपने वकील से मिलने का चारीव गयते तो इनको गोली मार भी लेकिन हाई कोड का बेल आडर आप पढ़िए तो उसे बहुत हो जाता है कि यह पुरंद कर अब लिए गया गय थे गया रहा को केस दर जुआ था और इस तरीक को इप्तार कर लिए गयते और वीश परोटी से यह जेल में थे और फिस हितंबर में इनको बेल हुई उसमें उस बेल आडर में यह साफ साफ है कि जो जिस लड़की को मेडिया ने ना वालिक बताया वह उ है यानि कि घटना के समय उनकी आई बाइस जबकि पुलिस ने इसमें पाक सो एक भी लगाया अप्रहण का भी लगाया और रेव का भी लगाया तो क्या हुगा कि मेडिया में जब आप यह करते हैं पूरी सूचना नहीं देते हैं ना वालिक आज भी लिखा जारा है दूसर कि राजनीती बनाई गई है अलपसंद के समाज के पती नफरत और लब जिहाद का भी बल्कि लोगों ने लिखाता है कि उसने अपना धर्म छिपा के साधी की यह दोनों लोगों ने यहां से जाने के बाद आरे समाज में साधी करनी थी और इच्छा से रहा रहे थे इस तर मेडिया में बहुत सारे लोगों ने जायज चाहराया कुछ लोगों ने जो जिस्पिता ने गोली मारी है उनको उनको हीरो के तौपे पस्तुत कर रहे हैं और उनको आर्थिक सायता और समाजिक सपोर्ट देने की भी बात चल पड़ी है तो यह कजीब साफ जो इस तरह का इ पहले हुआ उसमें भी गलत तरीके से चीजें रिपोर्टिंग होई और दूसरा योगी जी जब खुद लड़ रहे हैं और वो खुद भी ऐसे भासर देते रहें कोई चुपम चुपाई की बात नहीं है और तो सर्याम बोलते रहें तो इससे थोड़ा और सह मिलता होगा व कि बहुत चरयाम धारदार हतियारों से जिसे फिल्मों में हम लोग देखते हैं उस तरह से बहुत ही कुरूरता पुर्वक खर्ट्या की जैती तब भी उस समय समाच का एक बड़ा हिस्सा जो है उस घटना को वह चुप रहा तो एक दिक्कत यह है कि अपराद की घटनाओं क तो अपराद की तरह ना लेकर अब अब जाती धर्म के नजरिये से देखा जाने लगा है और इस हिसाब से अगर हमारे समाज का उत्विडिद बर्ग है तो हम बोलेंगे नहीं तो नहीं बोलेंगे अगर हमारे ही समाज का उसने अपराद किया तो उसके सपोर्ट में खड़ जबकि जो हत्या करने वाला था तो उसको ने दोस्त बताते हुए वह दूसरे दल के जो लोग है जिनकी बड़ी चर्चा है वह लोग उसके पच्छ में खड़े हो गए तो आज हर घटना में अब बात क्यों अपराद और अपरादी और तथ्य और विवेशना की नहीं रह कोंगा है कि गोरख्षूर और आसपास की इस तरह से यह आनर किलिंग की घटना है एक तरह से बिल्कुल यह जो घटना हुई है वो आनर किलिंग है और उसको न देखकर यह सजा के तोर पर दिया जा रहा है और जिस तरह से लंगाना में एक घटना हुई थी और उसमें पु प्रवांचल हमलों का इलाका करें जाता है कि लड़कों इस कि कहा पंचायते नहीं है अब तरह का साह्मती सथाधिक नहीं JUती है। और उसी तरह से दमन करता है और आनर के लिंग की बहुत सा ज़्यादा घटनाएं हुई है और सभी घटनाओं में एक बात देखना है कि पुलिस भी पुलिस का अब गिराविया जो है उसमें जो अपराद करते हैं जो हत्या करते हैं उनके पच्छी एक बहुत उदार आता है गटना में गया था तो वह पिता ने अपने बेटी की हत्या कर दिती क्यों कि वह एक दूसरे जात के लड़के से प्रेम करती थी तो मैं थाने में गया था और इस्पेक्टर से मिला और उनका पच्छ से जाने कोशिश थी तो उन्होंने कहा कि मैं तो मैं भी यही करता अगर लड़की का पिता होता तो मैं भी यही करता मनों जी आप से पहले अब तक किसी ने वो जानकारी नहीं दी थी 164 के बयान वाली जिसमें आप कह रहे हैं कि 22 साल उम्र हो गई है क्योंकि मैंने जंजवार के भी रिपोर्टर को जब लगाया तो वो भी करीब करीब थोड़ा आगे बढ़ कर बात किया था लेकिन वो वाला सच नहीं निकल पाया है तो ये बताईए कि ये गैप क्यों रहा मतलब जनरलिजम में ये गैप हम सब को नहीं रखना चाहिए लेकिन ये गैप क्यों छोड़ जाता है ये तो बहुत तारम्रिक चीज थी जो कि ये पता करना चाहिए था वहां के पत्रकारों क है वो भी मैंने लंबे समय से गोरफुर में तो खास तो देखा है कि वो भी एक विचाधारा से ग्रस्त हैं सामन्ती भी विचाधारा है इसलिए वह गटना को उसी तरह से देखते हैं यह पत्रकार का काम था कि तत्वों की चांदिन करना तो यह बहुत आसान था क्योंकि इस से वो मिलने आया था अपने वकील से उन्सें बात करके पूरे केस की नवयत जाने जा सकती हूज थी कि ने क्या था लेकिन इतना किसीन ने कोशिस ने यह एक मामूली सा बात थी दूसरी लाइन में वकील बोल देता यह बात बंव क्या था क्योंकि मैं देखिये कि गलत सूचनाओं से कैसे होता है जब घटना तुरंत जब घटी ती तो उस समय सोचल मीडिया में इसको एक कानून ब्यूस्ता का मुद्दा के रूप में लिया गया कि एक ब्यक्ति की हत्या कर दी गए वकीलों ने विरोध भी किया वहां सब्सक्राइब कि और नहीं और जो लोग वहां नहीं थे बाहर के लोग यह का रहे थे कि कि cmct में इस्तिती है जो बाजबा जो है कानून ब्यूस्ता को कर दिया वहां पर यह था है कि जिस कचारी में हर गेट पर पुलिस होती है वहां आप्या नहीं हो सकती लेगि जो ही एक बात और आई कि मरने वाला मुस्लिम है तो ही एक जो विरोध का जो वो थी उसमें से कु कि इसरी सूचना आई कि उसके खिलाब वह रेप का केस था और मारने वाला दर्की का पीता था तो फिर इसको उल्टा एक बात होगी कि जस्टिफाई किया जाने लगा इस केस में देखिए क्या आये था ना कि जो सियार्पीसी एक से चौसर्ट का जो बैल आडर पढ़ने कि से लगता है क्योंकि दिलसाथ दोसाइन के वकील ने जो अर्गुमेंट किया था बेल के लिए तो उन्होंने वात कही थी कि एज का उन्होंने सर्टिफिकेट रखा था फिर यह कहा था कि यह लगातार जेल में थे और स्यार्पीसी एक सचोश्ट के बयान के उन साथ दोनों बेल नहीं देता और उनकी सितंबर में बेल हो गई एक अख़बारों में यह भी बात आए कि कुछी दिन पहले हो चूटे थे लेकिन वह सितंबर बीस में ही चूट गया थे तो जाहिर है कि जो पाक्स को कोट में जो एक क्वेस्ट चल ला था तो लड़की के एक सब्सट के बयान और उसके केस कमजोर होता और दिलसाद हुसेन के पच्छे में जाता है मुझे लगता है कि यह दोनों तक थे जिसने उस पिता को यह प्रेरित कि अपने तरह से फैसला ले और यह देखिए एक समाजिक दबाव का नतीजा है एक समाज जो है जो कहने के लिए आधुनि है और अभी भी एक उज्जत को लेकर एक जो धाड़ा बनी हुई है यह पहला केस नहीं है मैं बता रहा हूं कि यह तो लो मार देते हैं या मर जाते हैं जैसे इस पिता का बयान है अख़वारों में आया है उसने दो ही चीज़ का कि सही बेक्ट को मैंने गोली मारी तो कहा गया कि हाँ आपने जिसको दिलसाथ हुसें ही मरा है तो उसने कहा कि मैं अब मुझे फासी पर भी लड़का दिय उसने अपने जिससे प्रेम था उसको साधी कर लिया था और उसके पिता ने कुछ महीनों के अंदर पूरे परिवार सहीत आत्मात्या कर लिया था बाकी सारे बच्चों के साथ एक साथ जहर देके और फिर अपने फासी से लटक गये थे इसी चौरी-चौरा के पास की घटन दोनों बेटियों के बहुत आपके दिवरियां वहीं भटनी के पास की घटना है और उसके दोनों बेटियों के सौव को दफन कर दिया था अपने खेत में और बाद में पता चला यह यह दिखाता है कि यह जो समाज है अभी भी पिछड़े हुए जो मुल्य है उसके बनता है ऐसा नहीं है मुझे लगता है कि पूरे साहर समाज के इतने प्रेम विवाब ही हो रहे हैं उसकी समाजिक शुक्रतियां भी मिल लेकिन एक अपना अपने मंद का दबाव है कि हमारी बेटी ने किसी से प्रेम किया चाहे हो दुसरे जात का है तो वह हमारे उपर दब है कि हमारी इज्जत चली गई कोई न भी कहे तब भी वह इस दबाव में घुटन मस्ट आ जाता है और उसका अभी इस मामले में जो जो जुलाई में जो हत्या हुई थी ग्राम पंचाइद अधिकारी की जो उनकी पत्मी थी जो ब्रहमर जाती थी उनका स्टेट्मेंट पह खाल लेकिन वह नहीं चाहते कि हम अपने मन से साधी कर लेरे उसे अर्य हम को इतना बड़ी इतनी बड़ी कुर्बानी हमारे पिता और भाईयों ने मेरे साथ किया है मैं तो सोच भी नहीं सकती कि यह समाघ इतना स़ड़ा-गला है कि और तो यह स्माज में तो लड़किए फैसला नेयन चाहती हैं समाज बदला को मता बिता तो यह तो चाहते है कि विघेim doctor हो जाए इंजिनियर हो जाए अधिकारी हो जाए यह अपने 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 प्रेंप सु silver कडि ने करे अखुआा को करे इस नियंत enabling